आज के special वीडियो में हम mouse और keyboard की साहता से select करने के तरीके सीखने वाले हैं जिनकी मदद से आप अपने काम को और भी आसान और जल्दी कर सकते हैं selection के इतने सारे जबर्दस तरीके आपको एक ही वीडियो में कहीं पर भी नहीं मिलेंगे इसलिए आगे और भी powerful वीडियो में ला सकूँ इसलिए चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा आज के इस वीडियो में हम computer की memory में अलग-अलग files को select करने के लिए बहुत सारे mouse और keyboard के कुछ तरीके सिखेंगे सबसे पहले हम mouse के कुछ तरीके सिखने हैं सबसे पहला तरीका है कहीं पर भी किसी भी file को हम select करना चाहरा है तो उस file को click कर देंगे तो file select हो जाएगी और अगर एक से ज्यादा file को select करना हो तो फिर control key को साथ मिलेना पड़ेगा तो keyboard समने है control key press key control के साथ click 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 से अलग-अलग file को select हम कर रहा है और अगर कोई file गलती से select हो गई है तो उसे हटाने के लिए भी वही तरीका है control plus click से वो file need select भी हो जाएगी ठीक है तो अलग-अलग इरिया के कुछ file को select करने का तरीका है Ctrl प्लस क्लिक से Select भी होगी और Ctrl प्लस क्लिक से Disselect भी हो जाएगी उसके बाद दूसरा तरीका है Dragging Dragging का मतलब जहां से हम चाह रहे हैं वहाँ पर Mouse Pointer ले जाकर आपको Mouse का पटन दबाना है और Mouse का पटन दबाकर आगे पीछे Mouse को घुमाते जाना है तो जिस तरब भी हम जाएगे उस तरब File का Selection होते जाएगा तो ये Dragging से हमने File है Select की और अगर इनमें से कोई File जो गलती से Select होगा ये जो हमें नहीं चाहिए तो Ctrl प्लस क्लिक करके उस File का Selection हम हटा भी सकते हैं अलग-अलग Area की File को Drag करके Select करना हो तो Ctrl को साथ में लेलना पड़ेगा Ctrl प्लस, Dragging Ctrl प्लस, Dragging से देखे अलग-अलग Area की File हो रही है और इसी तरह से Ctrl प्लस, Dragging से Selection को हटा भी सकते हैं या फिर Ctrl प्लस, Click से Unwanted Files को हटा सकते हैं इसके बाद Select करने का अगला तरीका है Shift प्लस, Click मतलब किसी एक File पर हमने Click किया है और Shift को दबा कर रखेंगे और उसके बाद अगली किसी File को Select करेंगे तो वहां तक की सारी File है Select हो जाएगी Shift बटन को साथ में आपको दबा कर रखना है फिर से करते हैं किसी एक File को हमने Select किया और Shift के साथ अगली File पर Click किया तो दूनों File के बीच की सारी File है Select हो जाएगे अगर कोई Unwanted File इस Group में आज जुगी है तो Ctrl प्लस क्लिक करके उस Unwanted File का Selection हम हटा सकते हैं इसके बाद अब किसी एक File को आपने Click करके Select किया है या फिर 4 Arrow Key का यूज़ करके आपको सही फाइल तक चले जाना है उसके बाद Shift बटन के साथ में 4 Arrow Key तो अगर Down Arrow Key करते हैं तो एक एक File नीचे Select होगी Up Arrow से Selection हटेगा या फिर दूसरी दरफ सेलेक्ट होती जाएगी इसी प्रकार Right Arrow करेंगे तो Right Right में File सेलेक्ट होती जाएगी और Left Arrow से Selection हटता भी जाएगा उसके बाद अगर Ctrl Key को साथ में ले लेते हैं मतलब Ctrl Plus Shift Plus Down Arrow Key का यूज़ करेंगे तो Down में Select होते जाएगी Up Arrow का यूज़ करेंगे तो आप Selection हटेगा नहीं बलके दूसरी तरह भी Select हम कर सकते हैं Ctrl Plus Shift Plus Down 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 और Ctrl Plus Shift Plus Up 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 अगर बिना Ctrl के हम करते थे तो Selection हटते जाता था लेकिन अगर हमने साथ में Ctrl को लिया हुआ है तो Ctrl Plus Shift Plus Up से एक एक फाइल सेलेक्ट हो रही है और Down करके आएंगे तो Selection हटेगा नहीं बलके दूसरी साइट भी Selection होना चालो हो जाएगा इस साथ से राइट, राइट, राइट में जाएंगे तो Selection होगा लेफ्ट वापस आजाएंगे तो Selection हटेगा नहीं बलके और लेफ्ट की तरफ जाने पर Selection बढ़ता जाएगा अब इसके बाद अगर सारी की सारी फाइल हमें एक बार में ही सेलेक्ट करना हो तो Keyboard से Shortcut है Ctrl प्लस A तो Ctrl प्लस A करते ही Select All हो जाएगा मतलब सारी फाइले एक बार में ही सेलेक्ट हो जाएगी यही काम करने का दूसरा तरीका है सबसे उपर File, Edit, View, इत्यादी मीनू आपको दिखाए दे रहे है तो हमें Edit मीनू में जाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा Select All Select All पर क्लिक करते ही सारी फाइले सेलेक्ट हो जाएगे सेलेक्ट करने के बाद में जो भी इनके साथ ऑपरेशन हमें करना है Cut, Copy, Paste, Delete करना हो या जो भी ऑपरेशन हम करना चाहरा है कर सकते है तो साथियों, उम्मीद है आज की वीडियो में आपने कंप्प्प्टर के जबरदस्त ऑपरेशन्स सीखे होंगे आगे भी ऐसे ही जबरदस्त वीडियो दाते रहेंगे लेकिन आप सब के सपोर्ट की जरूत है इसलिए ग्यान बूस्टर कंप्प्टर शाला चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तथा समय पर नोटिफिक्शन्स पानी के लिए बेल को भी एक्टिव कर लें धन्यवाद